साथियों नमस्कार। साइंस एंड TECHNOLOGY की आज की क्लास में हम बात करेंगे कुछ ऐसी महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजीज के बारे में जो वर्तमान में हमें देखने को मिल रही है, वर्तमान में जिनकी बहुत अधिक चर्चा है। उनमें से एक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसी प्रकार machine learning, internet of things, web और वेब ऑफ थिंग्स, ये सभी TECHNOLOGY क्या हैं, किन क्षेत्रों में उपयोग में ली जाती हैं और इनका मूल सिद्धांत क्या होता है, इन सभी के बारे में हम आज की क्लास में चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होती है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसा कि इसका नाम से स्पष्ट है, हिंदी में इसे बोले तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता इसे बोला जाता है। और इसके अंतर्गत कोई मशीन जब मनुष्य की प्राकृतिक बुद्धि की तरह कार्य करने लग जाती है तो उसे क्या कह दिया जाता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी कह दिया जाता है। और इसके पीछे सिद्धांत क्या है कि जिस प्रकार से हमारा ब्रेन जो होता है वो क्या करता है, पहले के जो अनुभव होते हैं, यानी पहले कोई चीज हमें महसूस हो चुकी, हमारे साथ घटित हो चुकी, तो उसको क्या रखा जाता है, याद रखा जाता है। इसी प्रकार कुछ संज्ञानात्मक या कॉग्निटिव वर्क भी हमारे द्वारा किए जाते हैं, जैसे चीजों से सीखना, लर्निंग करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग, किसी प्रॉब्लम को देखकर उसको सॉल्व करने का प्रयास, ये सभी कार्य जब मशीन करने लग जाए तो इसको क्या कह दिया जाता है, मशीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या कृत्रिम बुद्धिता कह दिया जाता है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में पूर्व के अनुभवों के आधार पर मशीन सीखती है, साथ ही साथ कुछ कॉग्निटिव वर्क जैसे लर्निंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग भी मशीन करती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कुछ प्रकार प्रचलित हैं, जिनमें से एक है मशीन लर्निंग और दूसरा है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। आइए बात करते हैं मशीन लर्निंग के बारे में कि मशीन लर्निंग क्या होती है। मशीन लर्निंग की यदि हम बात करें तो इसके अंतर्गत मशीन को एक स्पेसिफिक प्रकार का क्या दे दिया जाता है, डेटा दे दिया जाता है, एक स्पेसिफिक डेटा दे दिया। अब इस स्पेसिफिक डेटा का मशीन क्या करती है, एनालिसिस करती है। इस डेटा का क्या करती है, एनालिसिस करती है, स्टैटिस्टिकल विश्लेषण करती है, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करती है। और इस स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के आधार पर मशीन द्वारा एक विशेष प्रकार के सेट बना लिए जाते हैं और इन सेट को क्या बोल दिया जाता है, एल्गोरिदम बोल दिया जाता है। और इन एल्गोरिदम का प्रयोग करते हुए मशीन द्वारा एक मॉडल बना दिया जाता है, किसी भी चीज का एक मॉडल बना दिया जाता है। अब ये एल्गोरिदम जो मशीन द्वारा तैयार की जाती है वो दो प्रकार के डेटाओं पर निर्भर करती है। पहले मशीन को ट्रेनिंग डेटा प्रदान किया जाता है, उसके बाद टेस्टिंग डेटा प्रदान किया जाता है। और ट्रेनिंग डेटा और टेस्टिंग डेटा को यदि विश्लेषित करके मशीन द्वारा एक एल्गोरिदम विकसित कर ली जाती है, तब उसे वास्तविक प्रकार का डेटा मशीन को प्रदान किया जाता है और उससे विभिन्न प्रकार की एक्यूरेसी, विभिन्न प्रकार की एल्गोरिदम एक एक्यूरेसी के साथ में क्या किया जाता है, प्राप्त की जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल इस इमेज के माध्यम से हम समझने का प्रयास करें देखिए यहाँ आपको एक इमेज दिखाई दे रही है जिसमें मशीन को अलग-अलग प्रकार से डाटा दिया जाता है। मशीन को इस प्रकार से एक मिक्स डाटा दिया गया जिसमें कुछ आप देख रहे हैं चौकोर प्रकार के, कुछ स्टार प्रकार के और एक अन्य आकृति के तीन जो डेटा हैं वो यहाँ दिए गए, एक साथ मिला के दिए गए और मशीन इन्हें आउटपुट में अलग-अलग रूप से जब सेपरेट कर देती है तो इस प्रकार की पूरी प्रक्रिया को क्या कह देते हैं, एल्गोरिदम स्थापित करना और एल्गोरिदम के द्वारा एक मॉडल बनाने द्वारा। तो इस प्रकार का मॉडल बनाकर या एल्गोरिदम बनाकर जब मशीन कार्य करती है तो इसे मशीन लैंग्वेज बोल दिया जाता है। नेक्स्ट है वर्चुअल रियलिटी। ये वर्चुअल रियलिटी की तकनीक यदि दैनिक जीवन में आप देखें तो कई बार आप देखते हैं कि कुछ गेम्स को खेलते समय इस प्रकार का एक उपकरण व्यक्ति की आंखों पर लगाया जाता है और इस वर्चुअल रियलिटी का तात्पर्य क्या होता है कि मानव की जो ज्ञानेंद्रियां होती हैं उन ज्ञानेंद्रियों को, जैसे हमारी स्किन को, हमारे आंखों को, हमारे कानों को ऐसा सिग्नल मिलता है कि जो इमेज हम, जो वीडियो इस उपकरण में हम देख रहे हैं वही चीज, वैसा ही वातावरण हमारे चारों ओर महसूस हमें होने लग जाता है। हमारी जो ज्ञानेंद्रियां हैं, हमारी जो इंद्रियां हैं वो उसी प्रकार के वातावरण को महसूस भी करने लग जाती हैं और व्यक्ति को ये लगता है कि वो वास्तव में ही उस वातावरण में उपस्थित हो गया है। तो इस प्रकार कंप्यूटर जनरेटेड यदि कंप्यूटर जनरेटेड यदि वातावरण होता है उसको रियली, अगर रियल रूप में, वास्तविक रूप में व्यक्ति महसूस करने लग जाता है तो उसे वर्चुअल रियलिटी कह दिया जाता है। और ये वर्चुअल रियलिटी प्रदान की जाती है कैसे? एक तो थ्री डी इफेक्ट से, इसी प्रकार साउंड इफेक्ट से, विभिन्न प्रकार की जो गंध खुशबू होती है वो टेम्परेचर परिवर्तित करके, गति प्रदान करके, इस प्रकार से व्यक्ति की जो ज्ञानेंद्रियां होती हैं उनको ऐसा एहसास करवाया जाता है कि वो जिस वातावरण को देख रहा है उसी वातावरण में वो वास्तविक रूप से उपस्थित भी है। और व्यक्ति जब अपने रिएक्शंस देखता है, आप देखते हैं इस प्रकार की मशीन लगाया हुआ व्यक्ति क्या करने लगता है, आप यदि कोई गेम खेल रहा है तो गेम में स्वयं ही इन्वॉल्व होकर, यदि गाड़ी चलाने का कोई गेम है तो वो स्वयं अपने हाथों को इस प्रकार से गाड़ी चलाने की मुद्रा में लेके आता है। क्यों? क्योंकि उसको ऐसा एहसास होता है कि उस गेम में वो खुद ही क्या कर रहा है, पार्टिसिपेट कर रहा है, स्वयं को वो उपस्थित मानते हुए ही प्रतिक्रिया देने लगता है, रिएक्शन देने लग जाता है। तो उसे क्या कह दिया जाता है, वर्चुअल रियलिटी कह दिया जाता है। बात करें वर्चुअल रियलिटी की यूजेज के, तो वर्चुअल रियलिटी का यूजेज हो सकता है यदि मिलिट्री की कोई ट्रेनिंग देनी हो तो युद्ध का एक वातावरण तैयार किया जा सकता है, और सिचुएशन बेस्ड यदि कोई ट्रेनिंग देनी हो तो सिचुएशन बेस्ड ट्रेनिंग के लिए भी विभिन्न प्रकार के वातावरण वर्चुअल रियलिटी के माध्यम से तैयार किए जा सकते हैं। इसलिए मिलिट्री, गेमिंग, साइकोलॉजी और मेडिकल प्रोसीजर के क्षेत्र में इन, इस तकनीक का क्या किया जा सकता है, उपयोग किया जा सकता है। नेक्स्ट है ऑगमेंटेड रियलिटी। ऑगमेंटेड रियलिटी का तात्पर्य है किसी जगह के वातावरण को अन्य जगह के वातावरण से जोड़ देना। जैसे मोबाइल से, जैसे ये किताब मान लो क्या रखी है, वास्तव में रखी है, और मोबाइल में यदि इस प्रकार का एप्लीकेशन डाउनलोड कर दिया जाए कि इस किताब पे ये जो हाथी दिखाई दे रहा है मोबाइल पे, ये आपको किताब के ऊपर जो वास्तव में टेबल पे रखी है उस पर दिखाई दे, तो इस प्रकार की तकनीक को क्या बोल देता है, ऑगमेंटेड रियलिटी। अर्थात ऑगमेंटेड रियलिटी क्या करता है, भौतिक वातावरण अर्थात हमारे चारों ओर वास्तविक रूप से जो वातावरण है उसको कृत्रिम वातावरण के साथ में जोड़कर दिखाता है। इसी को क्या कह देते हैं, ऑगमेंटेड रियलिटी या एआर कह देते हैं। और इसका उपयोग पर्यटन में किया जा सकता है, टूरिज्म सेक्टर में किया जा सकता है, क्योंकि टूरिस्ट उस भौतिक इमेज में अपने आप को रखकर देखकर क्या कर सकते हैं, उस स्थान का क्या कर सकते हैं, उस स्थान की प्राकृतिक छटा में अपने आप को फिट करके देख सकते हैं। तो ये थी ऑगमेंटेड रियलिटी, जिसमें वास्तविक वातावरण और कृत्रिम वातावरण को आपस में जोड़कर दिखाया जाता है। नेक्स्ट है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, जिसे आईओटी के नाम से पहचाना जाता है, और डब्ल्यूओटी वेब ऑफ थिंग्स। आप देखते हैं कि कई बार बहुत सारी जो युक्तियां या उपकरण हैं उनको आप अपने मोबाइल से क्या करते हैं, ऑपरेट करते हैं। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स में क्या होता है, बहुत सारे जो हार्डवेयर या मशीनें या उपकरण होती हैं उनको आपस में क्या कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है, और इन मशीनों को क्या कह दिया जाता है, नोड्स कह दिया जाता है। ठीक है, अब ये जो नोड्स होते हैं इन नोड्स को नियंत्रित करने के लिए अलग-अलग ऐप जो होते हैं वो मोबाइल में डाउनलोड कर लिए जाते हैं। जैसे वॉशिंग मशीन को नियंत्रित करने के लिए, वॉशिंग मशीन को नियंत्रित करने के लिए मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड कर लिया, उससे मोबाइल के माध्यम से आप वॉशिंग मशीन को कंट्रोल कर पाओगे। इसी प्रकार एसी को कंट्रोल करने के लिए एक अलग ऐप, इसी प्रकार फैन को कंट्रोल करने के लिए एक अलग ऐप यदि आपने मोबाइल में डाल लिया और इसके माध्यम से यदि आप वॉशिंग मशीन, एसी या फैन को क्या कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, तो इस प्रकार की तकनीक को क्या कह दिया जाएगा, इंटरनेट ऑफ थिंग्स कह दिया जाएगा। इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न माध्यमों को, विभिन्न मशीनों को क्या करना, कंट्रोल करना क्या कहलाता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स कहलाता है। दूर से ही हम उस वस्तु को क्या कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। लेकिन इंटरनेट ऑफ थिंग्स में क्या होता है, अलग-अलग मशीन के लिए अलग-अलग ऐप हमको क्या करना पड़ता है, डाउनलोड करना पड़ता है। अब यदि इस अलग-अलग एप्लीकेशन की आवश्यकता को मिटा दिया जाए और एक ही ऐप के माध्यम से, एक ही ऐप के माध्यम से सभी नोड्स या सभी मशीनें जो इस नेटवर्क से जुड़ी हैं उनको यदि कंट्रोल किया जाने लगे तो उस प्रकार की स्थिति को क्या कह देते हैं, वेब ऑफ थिंग्स कह देते हैं। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स में तो क्या किया जाता है, अलग-अलग मशीनों के लिए अलग-अलग ऐप होने चाहिए, लेकिन वेब ऑफ थिंग्स में एक ही एप्लीकेशन के माध्यम से सभी जुड़ी हुई मशीनों को क्या किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। ये था internet of things and web of things. उपयोग की यदि हम बात करें तो हम देखते हैं स्मार्ट होम, जिसमें सब चीजें क्या होती हैं, एप्लीकेशन के द्वारा कंट्रोल होती हैं। गेट का खुलना, गेट का बंद होना, पर्दे का खुलना, पर्दे का बंद होना, स्मार्ट सिटीज, स्मार्ट ऑफिस, इनमें क्या किया जा सकता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स या वेब ऑफ थिंग्स का क्या किया जा सकता है, उपयोग किया जा सकता है। इस प्रकार का आप चित्र आपको दिखाई दे रहा है जिसमें विभिन्न मशीनें आपस में जुड़ी हुई हैं और एक मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से इंटरनेट के थ्रू इनका क्या किया जा सकता है, ऑपरेट किया जा सकता है। इसी प्रकार की एक TECHNOLOGY है क्वांटम कंप्यूटिंग। क्वांटम कंप्यूटिंग जो होती है, जो सामान्य जनरल जो कंप्यूटर्स हैं उनसे हटकर एक टेक्निक होती है, और ये किसके पर सिद्धांत करते हैं, क्वांटम कंप्यूटर जो है वो पैरेललिज्म के सिद्धांत पर, समानांतरवाद या पैरेललिज्म के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। और इसका तात्पर्य होता है पैरेलल रूप में कंप्यूटर द्वारा एक साथ बहुत सारे टास्क किया जाना। एक साथ बहुत सारे टास्क क्वांटम कंप्यूटिंग वाले कंप्यूटर कर सकते हैं सामान्य कंप्यूटर की अक्ष-, अपेक्षा। और इनकी जो इकाई होती है क्वांटम कंप्यूटर की, वो क्या होती है, क्यूबिट होती है। सामान्य कंप्यूटर्स की इकाई क्या होती है, बिट होती है। बिट जिन कंप्यूटर्स की इकाई होती है वो सामान्य कंप्यूटर किसी भी डेटा को जीरो के रूप में या एक के रूप में, या तो जीरो के रूप में ग्रहण करेंगे या एक के रूप में ग्रहण करेंगे, बाइनरी नंबर के रूप में ग्रहण करते हैं। लेकिन क्यूबिट के रूप में ये क्वांटम कंप्यूटर जीरो और एक को एक साथ एक ही समय में क्या कर सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं। इसे ही क्या कहा जाता है, पैरेललिज्म। और यही कारण है कि ये एक साथ एक से अधिक टास्क को करने में क्या होते हैं, वो संभव होते हैं, सुनिश्चित करते हैं एक से ज्यादा टास्क एक ही समय पर करने को। ठीक है, अब क्यूबिट की अधिक संख्या ये ग्रहण कर सकते हैं, साथ ही अधिक तीव्रता से ये इस क्यूबिट को ग्रहण करते हैं, इसलिए टास्क करने की, संपन्न करने की जो इनकी गति होती है वो भी सामान्य कंप्यूटर की अपेक्षा बहुत ही क्या होती है, तीव्र होती है। साथ ही डेटा जो इनके द्वारा ग्रहण किया जाता है वो कम स्पेस में ग्रहण किया जाता है, यानी कि कम स्पेस में अधिक डेटा को ये क्वांटम कंप्यूटर क्या कर सकते हैं, ग्रहण करते हैं, जिससे ऊर्जा क्या होती है, कम खपत होती है, ऊर्जा के प्रति ये क्या होते हैं, दक्ष होते हैं, एनर्जी ये क्या होते हैं, एफिशिएंट होते हैं। सामान्य कार्यों के लिए ये उपयोग में नहीं लिए जाते, अपितु अपेक्षाकृत जटिल प्रकार के टास्क के लिए ये एडवांस TECHNOLOGY के लिए क्या लिए जाते हैं, क्वांटम कंप्यूटिंग काम में ली जाती है। वर्ड और ईमेल जैसे सामान्य जो कार्य हैं वो इनके द्वारा नहीं किए जाते, वो सामान्य कंप्यूटर के द्वारा किए जाते हैं।
क्वांटम कंप्यूटिंग एडवांस प्रकार की जो TECHNOLOGY है उनके लिए यूज में लिए जाते हैं। ये था क्वांटम कंप्यूटिंग। नेक्स्ट है आर एफ डी आई, जिसे कहा जाता है radio frequency identification. Radio frequency identification वो TECHNOLOGY है जिसके माध्यम से तरंगों के द्वारा किसी वस्तु की क्या कर ली जाती है, पहचान कर ली जाती है। देखते हैं हम, जब भी आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तो आपके बैग की पहचान कैसे की जाती है, एक विशेष प्रकार की तरंगों द्वारा आर एफ आई डी TECHNOLOGY के द्वारा की जाती है। इसके अंतर्गत क्या होता है, जो रीडर होता है, जो आर एफ आई डी का रीडर होता है, वस्तु पर क्या लगा दिया जाता है, एक टैग लगा दिया जाता है। किसी भी वस्तु पर क्या लगा दिया जाता है, एक टैग लगा दिया जाता है। उस टैग को क्या बोलते हैं, रेडियो फ्रिक्वेंसी टैग बोलते हैं। अब इस टैग के द्वारा इस व्यस-, ये वस्तु कहीं भी स्थित हो उसकी पहचान कर ली जाती है। कैसे कि जो रीडर होता है उस रीडर के द्वारा रेडियो तरंगे भेजी जाती हैं जो इस वस्तु से टकराकर वापस आती हैं, जिससे इस रीडर से इसकी दूरी और दिशा का अंदाजा लगा लिया जाता है कि कितनी दूरी और किस दिशा में ये वस्तु क्या है, स्थित है। और इस प्रकार से वस्तु की जो निश्चित लोकेशन है वो इस आर एफ डी आई TECHNOLOGY के माध्यम से क्या कर ली जाती है, पता लगा ली जाती है रीडर के माध्यम से। इसी प्रकार का एक कार्य हम देखते हैं बारकोड के माध्यम से भी किया जाता है। हम किसी सामान को लेने जाते हैं तो बारकोड को क्या किया जाता है, स्कैन किया जाता है और उस वस्तु का मूल्य सामने दुकानदार को स्क्रीन पर दिखाई देने लग जाता है। लेकिन आर एफ आई डी TECHNOLOGY उससे भिन्न है। क्यों? क्योंकि उसमें एक तो रीडर और वस्तु के बीच में डायरेक्ट संपर्क होना चाहिए, लाइन ऑफ साइट में वस्तु स्थित होती है तब ही बारकोड क्या करता है, कार्य करता है। तो बारकोड के कार्य करने के लिए बारकोड और रीडर के मध्य लाइन ऑफ साइट होनी चाहिए, वो दोनों एक दूसरे को क्या होनी चाहिए, दिखनी चाहिए। जबकि आर एफ आई डी TECHNOLOGY में जरूरी नहीं है कि रीडर के सामने ही वस्तु स्थित हो, लाइन ऑफ साइट में ही हो, वस्तु उसको दिखाई दे दूर से भी, या टैग के ऊपर अन्य कोई दीवार आ गई, कोई वस्तु आ गई तो भी आर एफ आई डी के माध्यम से क्या किया जा सकता है, वस्तु की पहचान की जाती है। जबकि बारकोड में हम देखते हैं मशीन का संपर्क जब सीधे बारकोड की लाइंस से होता है तभी उस वस्तु की पहचान हो पाती है, अन्यथा नहीं। बात करें इस आर एफ आई डी TECHNOLOGY के यूजेज की, उपयोग की, तो एयरपोर्ट पर सामान की पहचान के लिए विभिन्न प्रकार के जो उद्योग हैं उनमें एक वस्तु बनकर कहाँ से किस चरण पे कहाँ किस जगह पर पहुंची है उसकी ट्रैकिंग के लिए, इसी प्रकार टोल कलेक्शन के लिए भी इस आर एफ आई डी TECHNOLOGY का प्रयोग किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट TECHNOLOGY है ब्लॉकचेन TECHNOLOGY। बहुत आपने नाम सुना है ब्लॉकचेन TECHNOLOGY के बारे में, हाल के दिनों में काफ़ी ये जो चर्चित रही थी। बिटकॉइन जो एक प्रकार की डिजिटल करेंसी थी वो भी इस ब्लॉकचेन TECHNOLOGY पर ही आधारित थी, इसी कारण ये TECHNOLOGY चर्चा में रही थी। आइए देखते हैं ब्लॉकचेन TECHNOLOGY के बारे में। ब्लॉकचेन TECHNOLOGY वास्तविक रूप में क्या होता है, एक डेटा होता है जो विभिन्न प्रकार के डिवाइसेस पर सेव होता है, अर्थात विकेंद्रित प्रकार का डेटा होता है जो कई डिवाइसेस पे क्या होता है, सेव होता है।
पारंपरिक प्रकार के जो डेटा होते हैं, ट्रेडिशनल जो डेटा होता है, उसमें क्या होता है, डेटा किसी ना किसी एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस में क्या किया जाता है, सेव किया जाता है। एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस में जब डेटा को सेव किया जाता है तो जब भी डेटाबेस में च-, परिवर्तन करना होता है, डेटा में कोई परिवर्तन करना होता है या कोई ट्रांजैक्शन जब होता है, तो जो सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस है उसमें क्या होता है, परिवर्तन होता है। और सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस में ये जो परिवर्तन होता है वो धीरे-धीरे क्या होता है, अपडेट होता है, एक-एक करके अपडेट होता है। यानी कोई डेटा क्या है, सेव है, बैंक में मान लो कोई डेटा सेव है, अब जब भी कोई ट्रांजैक्शन होगा तो बैंक का जो सेंट्रलाइज्ड डेटा है, जैसे हमने हमारे अकाउंट में से पैसा निकाला, अब पैसा जो निकाला वो एक बार हमने ट्रांजैक्शन किया, फिर दूसरा ट्रांजैक्शन किया, तीसरा ट्रांजैक्शन किया, वो ट्रांजैक्शन का जो डेटा, ट्रांजैक्शन के कारण जो डेटा चेंज होगा वो सेंट्रल डेटाबेस जो होगा बैंक का, सभी बैंकों को मिलाकर जो सेंट्रल डेटाबेस बना जाएगा उस पर धीरे-धीरे क्या करके एक-एक करके क्या होगा, अपडेट होगा। सबसे पहली चीज तो एक-एक करके अपडेट होगा, किसमें, ट्रेडिशनल प्रकार का जो डेटाबेस होता है, ट्रेडिशनल प्रकार का जो डेटा होता है उसमें। और दूसरा, सेंट्रल डेटाबेस किसी एक व्यक्ति के हाथ में होता है, तो यदि ट्रेडिशनल डेटा होगा तो उस सेंट्रल डेटाबेस में वो व्यक्ति जो उस पर अधिकार रखता है, किस पर, सेंट्रल डेटाबेस पर, वो उसमें क्या कर सकता है, परिवर्तन कर सकता है, उसे डिलीट कर सकता है, उसको हैक कर सकता है, यानी किसी भी प्रकार का परिवर्तन वो उस डेटा पे क्या कर सकता है, छेड़छाड़ कर सकता है, जिसका पता यूजर्स को लगेगा भी नहीं। अर्थात यदि बैंक के सेंट्रल डेटाबेस में मान लो किसी प्रकार का परिवर्तन होता है तो हमारे जो हम यूजर हैं, अकाउंट होल्डर हैं, उनको किसी प्रकार का परिवर्तन का पता ही नहीं लग पाएगा। किसमें, पारंपरिक प्रकार के डेटा में, ठीक है, ट्रेडिशनल प्रकार के डेटा में। लेकिन ब्लॉकचेन TECHNOLOGY में क्या किया जाता है, डेटा का डिसेंट्रलाइजेशन कर दिया जाता है। डेटा का डिसेंट्रलाइजेशन का तात्पर्य है डेटा विभिन्न प्रकार के जो नोड्स होते हैं, विभिन्न प्रकार के जो मशीनें होती हैं, अलग-अलग मशीनों में क्या होता है, सुरक्षित रहता है, ठीक है। तो प्रत्येक कंप्यूटर में जो इससे जुड़ा होता है उसमें डेटा की एक कॉपी क्या रहती है, सेव रहती है, सुरक्षित रहती है। यदि डेटा में किसी भी प्रकार का परिवर्तन किया जाएगा, डेटा से छेड़छाड़ की जाएगी, तो प्रत्येक कंप्यूटर जो उस डेटा से जुड़ी हुई, जुड़ा हुआ है उसके डेटा में भी क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा। इसलिए सेंट्रल डेटाबेस में परिवर्तन करना यहाँ संभव नहीं है ब्लॉकचेन TECHNOLOGY के अंतर्गत, ठीक है। अब ब्लॉकचेन में, ब्लॉकचेन TECHNOLOGY में प्रत्येक कंप्यूटर में जो डाटा इकट्ठा किया जाता है, सेव किया जाता है, वो ब्लॉक्स के रूप में किया जाता है। क्या किया जाता है, ब्लॉक्स के रूप में किया जाता है। ये जो ब्लॉक्स होते हैं उनमें दो प्रकार के जो डेटा होते हैं वो होते हैं, यानी ब्लॉक्स के रूप में डेटा को सुरक्षित किया जाएगा ब्लॉकचेन TECHNOLOGY में। और ये डेटा ब्लॉक्स के अंतर्गत दो प्रकार का होगा। एक तो हेडर प्रकार का डेटा, हेडर प्रकार का जो डेटा होगा वो उस नेटवर्क से जुड़े हुए सभी कंप्यूटर्स को दिखेगा, सभी प्रकार के कंप्यूटर जो उस नेटवर्क से जुड़े हुए हैं उन सभी को वो हेडर डेटा दिखेगा। दूसरा होता है प्राइवेट डेटा। ये नेटवर्क से जुड़े हुए कंप्यूटर जो हैं उन सभी को नहीं दिखेगा, अपितु प्राइवेट प्रकार का रहेगा, केवल डाटा का जो ऑनर है, डाटा का जो स्वामी है उसी को दिखेगा। डेटा में परिवर्तन हुआ है ये सभी को दिखेगा, लेकिन क्या परिवर्तन हुआ है ये केवल किसको दिखेगा, प्राइवेट डेटा वाला पार्ट केवल किसको दिखेगा, डेटा जिसके पास में है उसी को दिखेगा। और जैसा मैंने आपको बताया ब्लॉकचेन TECHNOLOGY में जो डेटा होता है वो किससे मिलकर बना होता है, ब्लॉक से। तो ब्लॉक मिलकर क्या बना देते हैं, ब्लॉक के रूप में डेटा इकट्ठा होकर क्या बना देता है, ब्लॉकचेन बना देता है। अब जैसे ही कोई नया ट्रांजैक्शन होता है, नया डेटा ऐड होता है या डिलीट होता है, तो इस ब्लॉकचेन में या तो एक ब्लॉक जुड़ जाएगा या एक ब्लॉक क्या हो जाएगा, हट जाएगा। और ब्लॉक के जुड़ते या हटते ही इस नेटवर्क से जुड़ी हुई जितने भी कंप्यूटर या डिवाइसेस हैं उनको क्या लग जाएगा, पता लग जाएगा। ठीक है, और ये परिवर्तन केवल कब संभव हो पाएगा, किसी भी ब्लॉक को जोड़ना या उसको हटाना, यानी डेटा में किसी भी प्रकार का परिवर्तन कब हो सकता है, जब उस नेटवर्क से जुड़े हुए सभी कंप्यूटर्स या उपकरणों द्वारा इसकी परमिशन या ऑथराइजेशन मिल जाए, उसके बाद ये परिवर्तन हो सकता है। इसलिए कोई एक उपयोगकर्ता, कोई एक इंडिविजुअल डेटा में परिवर्तन नहीं कर सकता, किसके अंतर्गत, ब्लॉकचेन TECHNOLOGY के अंतर्गत। अब ब्लॉकचेन TECHNOLOGY में चूंकि हमने देखा कि डेटा में किसी प्रकार का परिवर्तन है तो सभी से ऑथराइजेशन चाहिए, इसीलिए ये TECHNOLOGY क्या है, बहुत ही ज्यादा क्या है, सुरक्षित है। हम देख रहे हैं कि ब्लॉकचेन TECHNOLOGY में डेटा किस प्रकार से ब्लॉकचेन के रूप में रहता है। ये मान लो कोई ट्रांजैक्शन हुआ, नया ब्लॉक ऐड होना है तो पहले सभी से क्या लेना पड़ेगा, वैलिडेशन लेना पड़ेगा, सभी डिवाइसेस से वैलिडेशन मिलेगा। उसके बाद इस ये जो चेन है उसमें एक और डेटा, एक और जो ब्लॉक है वो जुड़ जाएगा। इस प्रकार से ब्लॉक चेन बनती जाती है और डाटा आगे बढ़ता जाता है, लेकिन सभी डिवाइसेस से ऑथराइजेशन लेना आवश्यक होता है, सभी डिवाइसेस को उस परिवर्तन के बारे में पता भी लगता है। इसीलिए इसके डेटा से, ब्लॉकचेन TECHNOLOGY के डेटा से छेड़छाड़ करना संभव नहीं है, अत्यधिक सुरक्षित प्रकार का डेटा है। इसलिए डिजिटल करेंसी में इनका उपयोग लिया जाता है। डिजिटल करेंसी जो है वो बिल्कुल सुरक्षित है, पारदर्शी है, सभी प्रकार के ट्रांजेक्शन जो होंगे वो सभी यूजर्स को पता लगते हैं। लेकिन इसमें समस्या क्या है, यूजर्स की जो पहचान होती है वो गोपनीय होती है, ठीक है। और यूजर्स की पहचान गोपनीय होने और किसी प्रकार का रेगुलेशन नहीं होता, सिर्फ डेटा के परिवर्तन पर फिक्स डेटा होगा, फिक्स डिवाइसेस पे होगा, किसी प्रकार का रेगुलेशन नहीं होता, इसलिए गोपनीयता नहीं होती और रेगुलेशन न होने के कारण इनके मूल्य में उतार चढ़ाव की अत्यधिक संभावना हमें दिखती है। इसी कारण मनी लॉन्ड्रिंग होने की संभावना इससे हमें दिखाई देती है। और ये हमने देखा भी था, बिटकॉइन के जो रेट हैं वो बड़ी तीव्रता से ऊपर नीचे हुए थे और मनी लॉन्ड्रिंग की संभावनाएं भी उसके माध्यम से जताई गई थी। तो ये था इसका पहला उपयोग डिजिटल करेंसी में। इसके अलावा हेल्थ डेटा को संग्रहित करने में, हेल्थ डेटा पूरे देशवासियों का मान लो हेल्थ डेटा एकत्रित करना है तो ब्लॉक्स के रूप में एक ब्लॉकचेन बना ली जाए और डाटा को सुरक्षित कर लिया जाए ब्लॉकचेन TECHNOLOGY का उपयोग करते हुए। इसी प्रकार वोटिंग, जो हमारी जो वोटिंग की प्रक्रिया है, उस वोटिंग की प्रक्रिया को भी यदि ब्लॉकचेन TECHNOLOGY से जोड़ दिया जाए तो एक बार जो वोटिंग हो गई, एक बार जो ट्रांजैक्शन हो गए, उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। परिवर्तन होगा तो प्रत्येक वोटर के पास में मैसेज चला जाएगा, इसलिए अत्यधिक सुरक्षित और गोपनीय तरीके से वोटिंग हो पाएगी, मतों की संख्या में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो पाएगा। और इसी प्रकार से विभिन्न प्रकार के ट्रांजैक्शन बैंकिंग में जब होंगे तो वो भी सभी यूजर्स को पता लग पाते हैं किसके द्वारा, ब्लॉकचेन TECHNOLOGY से। तो बैंकिंग क्षेत्र में भी इसका प्रयोग किया जाता है, जा सकता है। तो ये थी ब्लॉकचेन TECHNOLOGY। तो इस प्रकार से आज की क्लास में वर्तमान समय में प्रचलित विभिन्न प्रकार की टेक्नोलॉजीज के बारे में हमने बात की, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में हमने बात की, मशीन लर्निंग, वर्चुअल रियलिटी और ब्लॉकचेन TECHNOLOGY। आशा है इन सभी TECHNOLOGY के बारे में आपकी जो समझ है वो इस क्लास के बाद में बेहतर हुई होगी। इसी कामना के साथ मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।